Hello everyone, my name is Kuldeep Singh Rathore और welcome in GATE Wallah platform. Guys, आप सबको पता है आपके करियर से रिलेटेड कोई भी अपॉर्चुनिटी, कोई भी अपडेट होती है तो टाइमली बेसिस पर आपको मिल जाती है gate wallah के प्लेटफॉर्म पर। गाइस, गेट एस्पिरेंट के लिए डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा सरप्राइजिंग अपडेट्स आ रहे हैं। अगर आपने नोटिस किया है, बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन जो प्रीवियसली गेट से recruitment नहीं करते थे उन सबसे में भी गेट से recruitment आने लगी है। आपने देखा होगा not only gate से आप पीएसयू ज्वाइन कर सकते हैं, डीआरडीओ, बीएआरसी, एनपीसीएल जैसे ऑर्गेनाइजेशन, बीआईएस जैसे ऑर्गेनाइजेशन, आईबी जैसे ऑर्गेनाइजेशन। इसके अलावा भी अगर आप देखोगे बैंकिंग सेक्टर में भी इवन गेट से ओपनिंग होने लगी है। और इसके साथ साथ आपने यहाँ पे देखा होगा तो स्टेट गवर्नमेंट के जो डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ पे भी गेट से recruitment जो अनाउंस हो रही है। रिसेंटली आपने यूपी के जो डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन है उनसे देखा होगा। इसके अलावा आपने नेक्स्ट जो है यूपी गवर्नमेंट के अलावा Orissa government, MP government, Haryana government, Punjab government, इन सब में भी यहाँ पर जो है वैकेंसीज जो डिफरेंट गवर्नमेंट और इनके जो स्टेट ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ पर गेट की रिक्वायरमेंट के बेसिस पर अनाउंसमेंट होने लगे हैं। तो गाइज अगर हम बात करें आज के इंपॉर्टेंट नोटि, नोटिस के बारे में तो Bihar State Power Holding Company Limited जो कि एक गवर्नमेंट ऑफ बिहार अंडरटेकिंग है और डिपार्टमेंट ऑफ जनरल एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर फंक्शन करता है, यहाँ पर एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नोटिस आप लोगों के लिए आया है। और मैं सबसे पहले जो स्टूडेंट अवेयर नहीं है उनको बताना चाहूँगा इसके रिगार्डिंग ये जो एडवर्टाइजमेंट आया था recruitment on the post of assistant executive engineer on the basis of valid GATE score card जो है वो यहाँ पर आप सबको बताइए डिटेल एडवर्टाइजमेंट कवर भी हुआ था gate wallah के प्लेटफॉर्म पर। और यहाँ पर जो टोटल वैकेंसीज जो है वो यहाँ पर पहले जो थी उसको अब बढ़ा के दे, इसको इंक्रीमेंट भी इसका कर दिया गया। तो यहाँ पे आप नोटिस में जाकर आप चेक भी कर सकते हैं, पूरा का पूरा डिटेल नोटिफिकेशन यहाँ पर आप लोगों के लिए कवर किया था। इनिशियली जो थी वैकेंसीज 40 वैकेंसीज यहाँ पर आप लोगों के लिए अवेलेबल थी। तो आज का जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट नोटिस आप लोगों के लिए आया है इसमें यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो ए ई ई जी टी ओ वाली यहाँ पर जो ओपनिंग है इसमें वैकेंसीज के नंबर को हाइक कर दिया गया है और अब अब नंबर जो है वो 86 हो गया है। तो वैकेंसीज जो है वो इनिशियली जो वैकेंसीज थी उसमें अब 86 वैकेंसीज वो हो चुकी है और इवन फॉर्म जो है वो भी वापस ओपन हो गए हैं। तो ये GATE score card के बिहाफ पर है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो नए आवेदन करने की आरंभिक तिथि है वो वन टेन ट्वेंटी फोर है और जो लास्ट डेट रहेगी वो फिफ्टीन अक्टूबर ट्वेंटी फोर होगी। तो इस ड्यूरेशन में आप वापस फॉर्म फिल कर सकते हैं जिस भी स्टूडेंट ने नहीं फिल किया है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूंगा इस काफी स्टूडेंट को इस फॉर्म को भरने के रिगार्डिंग बहुत सारी क्यूरीज होगी। तो ये डिटेल एडवर्टाइजमेंट यहाँ पर कवर्ड है, इस पर पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रखी है, क्या क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, क्या क्या इसमें डिटेल चाहिए, तो वो सारी डिटेल जो है वो आप यहाँ पे जा, जाके देख सकते हो। आपको वैलिड GATE score card की यहाँ पर नीड होगी और बाकी सारी डिटेल्स भी यहाँ पर अवेलेबल है, तो आप डेफिनेटली वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। और जिस भी स्टूडेंट ने फॉर्म नहीं फिल किए हैं वो अभी भी फिल कर सकते हैं, वैकेंसीज का नंबर बढ़ गया है। गेट एस्पिरेंट के लिए डेफिनेटली एक अच्छी न्यूज है क्योंकि इवन स्टेट और जो ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ पर भी जो डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट है, इवन जो यहाँ पर असिस्टेंट इंजीनियर की वैकेंसीज आती है, वहाँ पर भी गेट से recruitment जो है वो बढ़ने लगी है। तो this is the really good news for GATE aspirant. तो आप में से जो भी स्टूडेंट गेट में अपेयर हो रहे हैं, आप लोगों के लिए ये थोड़ी सी अच्छी चीज़ है कि अब बहुत सारे डाइवर्स सेक्टर में गेट से recruitment होना स्टार्ट हो गए हैं। आप क्या अपने व्यूज रखते हो कि गेट जो है क्या उसको एक ऑल इंडिया लेवल का एग्जाम जो है वो इस तरीके से हो कि जितने भी जो इंजीनियरिंग से रिलेटेड वैकेंसीज हो वो GATE Score card से फील्ड हो, क्या ऐसा होना चाहिए? इसके ऊपर आप क्या सोचते हो, जिससे कि गाइस आप केवल एक ही टाइप के एग्जाम की तैयारी करो और मल्टीपल जगह आपकी सिलेक्शन हो सकते हो। लाइक अगर आपका लो GATE Score है तब भी तक भी आपके पास अपॉर्चुनिटीज आ रही है, क्योंकि जब ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज होगी तो डेफिनेटली कम रैंक तक भी जाएगा। तो गाइस क्या आप लोग चाहते हो कि आ, ऐसा हो, तो आपके क्या व्यूज़ है वो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं आपके व्यूज़ भी जानना चाहूँगा। बाकी Kuldeep sir underscore P W Telegram channel, Telegram पे सर्च करके ज्वाइन कर लीजिएगा, आपके करियर से रिलेटेड जो भी अपडेट या इन्फॉर्मेशन आएगी वहाँ पर आपको मिलती रहेगी। Thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, see you.